संख्याओं के साथ खेलना संख्याओं के साथ खेलना में हम पिछली रक्षा में आफी चीजे पढ़ चुके थे और कुछ अभ्यास प्रश्णों को भी कर चुके थे जिसमें हमने सीखा था कि संख्याओं के साथ किस प्रकार हम खेल सकते हैं कैसे उन से इसे खेलना सकते हैं और अब बहास 16.2 में आईए प्रेशन करते हैं आपको देखिए कोशन दिया गया उधार नमबर 4 21436587 की 9 से विभाज्यता की जाज कीजिए विभाज्यता की जाज करने हैं आपको हल देखिए 21436587 की अंको का योग 21436587 क्या आगे आपका 36 क्या आगे आपका 36 यह योग 9 से विभाज्यता है तो कितना आगे आपका 36 डिवाइड 9 क्या आगे आपका 4 तो आपको पता चल गया आप इनकी अंको का योग देखेंगे तो इनकी अंको का आपने योग कर लिए उपकी 9 से विभाज्यता की जाज करने के लिए पिछली कक्षान में हमने सीखा था कि हम उनकी अंकों को योग करेंगे और उसको हम 9 से भाग करेंगे अगर वो पूरा-पूरा कट जाता है तो वो आपको क्या है? 9 से भाज जाता है उसकी तो इसकी जाज करने के लिए हमने क्या किया? तो हमने 2, 1, 4, 3, 6, 5, 8, 7 को हमने टोटल कर दिया और उसको हमने योग करा तो हमने 9 से डिवाइड कर दिया तो हमारा आ गया 4 अतै हम निसकर्ष निगालते हैं कि 2, 1, 4, 3, 6, 5, 8, 7 संख्या 9 से विभाज्य है हम दोबारा जाज भी कर सकते हैं हम जाज करेंगे तो 9 से हमने इसको कटा देखिया आप इस प्रकार इसको जाज कर सकते हैं अब आप 9 का टेबिल पढ़ेंगे इसमें 9 का पहाड़ा पढ़ेंगे तो 9 दोनिय के आगया आपका 14 यह देखिए आपका कितना बचा 3 अब आगया आपका 9 देखिए 27 9 देखिए 27 आप क्या बचा आपका इसमें 7 बचा और यह आगया 3 अब क्यांट का टेबिल आगया आपका 9 का पाड़े में नौचिंग चभून होते हैं 9 सत्य 63 और नौटे 72 तो 72 आगया आपका यहां एक बचा 9 देखिए 9 आगया आपका क्या बचे का आपका 7 तो नौचिंग आप दुबारे बादतर लिखतेंगे हैं फिर आप यहां से स्टार्ट कर दे बादतर आगया आपका यहां पे और यह पिछटतर का और यहां उपर संख्या आए है 8 और 7 तो कितना बचा आपका है 3 और आगया आपका 8 9 के टेपिन मौर क्या कर सकते हैं 9 चौक 36 36 आगया क्या बचा 2 और यह 7 बचा है तो 9 तिया 27 तो आपका क्या कड़िया है पूरा पूरा यह कड़िया और यह हमारा क्या आगया आंसर इस प्रकार आगया कि 9 से विभाजयता का गुणा में इसमें पता चल गया अब next देखिए अब देखिए उधारण नमबर आपको दिया गया है 5 152875 की 5 से विभाजयता की जाँच कीजिए किस प्रकार है? हल देखिए 152875 के अंकों का योग क्या है? 142875 is equal to 28 क्या है 28 है? यह संक्या 9 से विभाजय है नहीं है क्या है? 9 से विभाजय नहीं है हम निसकर्ष निकालते हैं कि 152875 संक्या 9 से विभाजय नहीं है कैसे? क्योंकि हम इसको divide करेंगे तो 9 से विभाजय नहीं आएगी तो आप करके देखिए तो 38 आ गया इनका total क्या आ गया 152875 का क्या आ गया आपका total 28 इसको 9 से आप करेंगे तो पूरा-पूरा 29, 27 तो आपका शेश्वल बच रहा है और यह शेश्वल बच रहा है तो पूरा-पूरा आपका divide नहीं हुआ है इसका मतब यह answer आपका ठीक नहीं है अब देखिए स्कोल धार नंबर 6 दिया गया है यदि तीन अंको की संख्या 28x, 24x, 9 से विभाज्य है तो x का मान क्या है अब हल देखिए क्योंकि 24x संख्या 9 से विभाज्य है इसलिए इसके अंको का योग क्या है 2, 4, X, 9 से विभज़े होना चाहिए और थार, 6 प्लस X, A से विभज़े होना चाहिए यह तब ही संभाव है, जब 6 प्लस X, या तो 9 हो, या 18 हो क्योंकि X का एक अंक है, इसलिए 6 प्लस X, प्लस is equal to 6 प्लस X is equal to 9, और X is equal to क्या आगे आपका 3 यह बात आपके समझ में आई, तो क्या है, 9 से विभज़े है और इसलिए इसके अंकों का योग क्या आगे आपका, 2, 4, X, 9 से विभज़े होना चाहिए और अर थार, क्या है, 6 प्लस X, A से विभज़े होना चाहिए और यह तब ही संबग है, जब X प्लस यह होगा, या 9 हो, या क्या हो, 18 हो यह बात आपको समझ में आगे अच्छे से अब देखिए आपको क्या दिया गया है, जो एक अंक्य है और इसलिए 6 प्लस X is equal to 6 होगा, अज़े X पराबर के आगे आपका 6 अब देखिए, आप यहां पे आता है, उधारन नंबर 7 2, 1, 4, 6, 5, 8, 7 की तीन से विभज़ता की जांच कीजिए अब क्या होगा हल में आपका, 2, 1, 4, 6, 5, 8, 7 की अंको का योग की आगे आपका, 2, 1, 5, 6, 5, 8, 7 is equal to की आगे आपका 33 है जो इस पस्टत है आपका, तीन से विभज़ता है और 33 अब डिवाइड की आगे आगे, 3 की आगे, 11 अते हम निसकर्ष निकालते हैं की 2, 1, 4, 6, 5, 8, 7 संक्या 3 से क्या है, विभज़े है अब उधारण नमबर देखिए अभी पूरा क्या है, पूरा 3 से क्या होगी, विभज़े हो गया क्योंकि 33 था और 3 करा आपने तो आपका आगे, 11 तो आपका आगे 33, ये बात आपकी clear हो गई और ये आगे आपका, अब उधारण नमबर देखिए 15 287 की 3 से विभज़ेता की जाज कीजिए अब देखिए, हल देखिए क्या आ रहा इसका 15287 की अंकों का योग क्या आपका 15287 वराबर क्या आगे 23 जो 3 से विभज़ेता नहीं है और हम निसकारश निकालते हैं ये 15287 संख्या 3 से विभज़े नहीं है तो किस प्रकार करा 23 को आप डिवाइड करेंगे 3 से तो क्या आएगा 3 सत्य 21 तो क्या बचा आपका यहां पर 2 तो शेश्वल बचा है तो आपका पुरा-पुरा कटावा नहीं है और यह पुरा-पुरा इससे विभाज़ेत नहीं हो रहा है तो यह इसका विभाज़े नहीं है यह बात आपकी क्या होई क्लियर होगा अब देखिए कुर्शन नमबर आपको गुणज है क्या है एक गुणज है अता है इसके अमकों का यह विभाज़े होना चाहिए तो क्या होगे आपका 2, 1, y, 5 क्या आगया 8 प्लस y तो आपका क्या बनके आगया आपके 8 प्लस y is equal to 9 और y is equal to क्या आगया आपका 1 तो आपका y का मान क्या आगया आपका 1 आप यहां रख सकते हैं 2, 1, 1, 5 9 का गुणज है तो कैसे होगा तो 2, plus 1, plus 1, plus 5 क्या आजाएगा आपका plus 1, plus 1, plus 5 ये भी आपका क्या हो गया plus 1 आपके आगया 2, plus 1, plus 1, plus 5 क्या आगया 9 को 9 से डिवाइट करेंगे तो आपका जाएगा 1 तो ये 9 से पूरा-पूरा कट रहा है तो ये 9 का गुणज है ये 9 का एक विभाजे गुणज है और ये 9 से कट गया है अच्छे, 9 के विभाजे गुणज में आपका क्या आता है कि आपकी सारी अंकों को योग करना पड़ेगा और वो 9 से डिवाइड होता है तो वो उसका विभाज्य होता है आगे देखिए दो अब सेकिन नमबर दिया है यदि 31, Z, 5, 9 का एक गुणज है जहां Z एक अंक है तो Z का मान किया है तो आप देखेंगे कि इसके दो उत्तर है ऐसा क्यूं है अब देखिए क्योंकि 31, Z, 5 9 का एक गुणज है 9 का एक गुणज है इसलिए इसके अंकों का योग क्या है 9 से विभाज्य होना चाहिए तो आप क्या करेंगे इसमें 3, 1, प्लस Z, प्लस 5 और 9 प्लस Z तो ऐसी संख्या जो दोनों तरफ आपकी बराबर आए और इसके योग भी इसके गुणज के बराबर हो जाए तो हम क्या करेंगे Z को हमने क्या माना यहां से यह टोटर क्या आगे आपका 9 प्लस Z is equal to 9 और Z is equal to 0 इस 33 प्लस 1 Z प्लस 5 is equal to 9 प्लस Z तो क्या आगे 9 प्लस Z is equal to 18 तो क्या आगे Z is equal to 0 और यह आगे Z is equal to 9 0 और क्या है 9 इसके 2 उतर है 0 और 9 इसके 2 उतर है यह बात आपको clear हो गई 0 और 9 क्या है इसके 2 उतर है और इस प्रकार यह इसका अंजर आगया अब next देखिए अब दिया गया question number आपको 3 यदि 24x 3 का एक गुणज है जहां x एक अंक है तो x का मान क्या है किस प्रकार है क्योंकि 24x 3 का एक गुणज है इसलिए इसके अंकों का योग क्या आगया 6 plus x 3 का एक गुणज है अर्थार्थ x plus 6 निमलेखित में से कोई एक संक्या होगी ये बात आपकी समझ में आ गई तो क्या होगी 0,3,6,9,12,15,18 ये बात आपकी clear होगी कि इन में से क्या होगा एक संक्या होगी जिनमें 0,3,9,6,12 और 15 होगी 3 के डेबल की कोई संक्या होगी ये के गुड़ज है पर अंतूचों की x का ये क्या है इसलिए 6 plus x is equal to 6 या x plus 6 is equal to 9 और x plus x is equal to 12 या x plus 6 plus x is equal to 15 हो सकता है अता है x is equal to 0 या 3,6,9 हो सकता है इसलिए x का मान इन 4 विबिन मानों में से कोई एक हो सकता है ये बात आपकी clear हो गई आप देखिए उत्तर क्योंकि 24x 3 का एक गुड़ज है ये बात आपको पता चल गई इसलिए इसके अंकों का जो ये हो गए वो 3 से भाज्य होना चाहिए तो आपने क्या क्या 2,4,x is equal to 6 plus x क्योंकि x क्या है x का एक अंक है अब 6 plus x is equal to 6 तो क्या आगया x is equal to 0 6 plus x is equal to 9 तो क्या आगया x is equal to 3 6 plus x is equal to क्या आगया 12 तो x is equal to क्या आगया 6 6 plus x is equal to क्या आगया 15 तो x is equal to क्या आगया आपका 9 तो x के 4 मान क्या है? 0, 3, 6 और 9 हो सकते हैं तो यह x के 4 मान हो सकते हैं आपके 0, 3, 6 और 9 हो सकते हैं यह बात आपकी clear हो गए इच्छे से अब देखे आपको question number 4 दिया गया है यदि 31, z, 5, 3 का एक गुणज है जहां z का एक अंख है तो z का मान क्या हो सकता है? या फिर क्योंकि 31, z, 5, 3 का एक गुणज है इसलिए इसके अंखों का योग क्या है? 3 से भजिये होना चाहिए क्योंकि z एक अंख है और क्या हागे आपका? 3 plus 1 plus z plus 5 is equal to 9 plus z 9 plus z is equal to 9 और z is equal to 0 अब देखे 3 plus 1 plus z plus 5 is equal to 9 plus z और आपका क्या आगया 9 plus z is equal to 12 जहापर z is equal to क्या आपका 3 अब आगे देखिए अब अगर हम लेते हैं 3 plus 1 plus z plus 5 और 9 plus z और 9 plus z is equal to 15 और z is equal to क्या आगया 6 if 3 plus 1 plus z plus 5 is equal to 9 plus z आगया तो आपका आगया 9 plus z is equal to 18 और z is equal to क्या आगया आपका 9 अब क्या है z के 4 मान क्या है 0, 3, 6 और 9 हो सकते हैं ये बात आपकी clear हो गई कि z की कितने मान हो सकते हैं आपके 0, 3, 6 और 9 हो सकते हैं ये बात आपकी clear हो गई यहां से अब आईए आगे देखते हैं तो आपने आज क्या सिखा कि आप क्या कर सकते हैं विभाजता के मान जैसे अगर आपका 2 का विभाजय है तो आप क्या करेंगे उसके जो last वाली संख्या होगी last वाली संख्या दो का गुणाज होनी चाहिए अगर आपका 3 का विभाजयता का नियम है तो क्या होगा सभी अंकों का योग सभी अंकों का योग इससे डिवाइड होना चाहिए 3 से इसी प्रकार 9 का विभाजय का नियम है 9 का विभाजय नियम सभी अंकों का योग सभी अंकों का योग विभाजय होगा किससे? 9 से यह बात आपकी clear हो गई अब आगे देखिए यह हमारा समझ में आगे आपको अब देखिए हमारा पांच से विभाजय का नियम पांच से विभाजय का नियम क्या होगी आपका? यह पांच या जीरो हमारा संख्या के अंत में आना चाहिए संख्या के अंत में होना चाहिए तो यह क्या होगा? पांच से विभाजय हो जाएगा यह बात आपको clear हो गई? आगे कम next class में सीखते हैं आज के लिए thank you दोला हो आपको क्या हो चिझा अंपको क्या हो प्रिंट आपको आपको झाल झाल